आयर्वेद दा एक खास सिद्धान्त है, सीजनल खाओ, रीजनल खाओ, आओ सर्द रुत दी खास सबजी, शल्गमा तो बनाओ दे हां कुछ खास, ती जान दे हां शल्गमा दे गुणाबारे सस्रिकाल जी, मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत कौर, ती तुसी वेख रहे हो, पंजाबी आयर्वेदी क्रसुई, साधा एक चैनल हुन बड़ा हो रहा है, बहुत सारे लोग हर दिन साधे नाल जुड़ रहेने, ती वीडियोज नू पसांद भी कार रहेने, मैं तोड़ा सब् किलों तानवाद कर दी हां, आओ हुन रेसिपी नू शुरू कर दे हां, सब तो पहला इस रेसिपी लेई सानू चाही देने शलगम, शलगमा नू छिलके तोके, असी उनना दे इनने साइस दे जिड़े पीसने, ओ कट लमांगे, ए लगपग एक किलो शलगम हन, असी इनना तोके काटले आ हैं, थी थोड़ी देर हवाते सुकाले आ है, एस तो इलावा, एस रेसिपी लेई सानू इक पाईया प्याच, ती 100 ग्राम दी लगपग अध्रकते लसन दा पेस्ट चाही दा है, प्याजन नू असी छिनल्या है, अध्रकते लसन नू भी छिल्ल्या है, हुन असी इनना दा अलग-लग पेस्ट करांगे। इस शलगमादे छिलके हन, इनना दा य वर्त्तों तुसी इस तरह कार सकदेों कि इनना नू पानी दे वीच उबालो, नाली सेंदा नमक पालो, उबले होई पानी नू छान लवो, ते जिननाक तुसी सैन कार सकदेों उनने गरम प तरह प्रणाल सर्दियां देविच जड़े हाथ पर सुझ जान देने विल्कुल ठीक हो जान दे हन। एसे तरह अनार ते संत्रा वी अजकल मौसम देविच है। तुसी थोड़े थोड़े छिलके उनना देवी जरूर सुका आके रखना क्योंकि अग्गे ओन वालियां वीडियो देविच असी पहुत सारियां दवाईयां देविच उनना दी वर्तो करांगे। हुन असी अपनी रेशिपीच अग्य वद्दे हां। अध्रक ती लसन दा पेस्ट बनाओना है। इस करके लसन नू असी ग्राइंडर देविच पा देतता है ते अध्रक देवी छोटे छोटे टुकडे करके ग्राइंडर देविच पा लवाँगे। ति फिर असी इनन दोवा नु कठे ही पीस के ग्राइंड करके अधरक लसंधा पेस्ट जड़ा है वो त्यार कर लवांगे। प्याज़ा नु भी असी मोटा मोटा काट लवांगे क्योंखि प्याज़ा दो अलग तो पेस्ट जड़ा है वो बनाणा है। इदर असी कडाई दे विच दो वड्डे चम्मच सरों दा तेल जड़ा है वो गरम होंदे ली रख दिता है अध्रक तेल असन दा जड़ा पेस्ट है वो त्यार है बिल्कुल इस तरह दा असी पेस्ट बना लवांगे दरदरा जा अज भी कट गए ने बस उससे ही ग्राइंडर दे विच असी प्याज जड़ा पेस्ट है वो बना लवांगे तेल गरम हो गया है इदे चिक चुंडी जड़ा आपा नमक पादो यांगे इस तरह करन नाल तेल जड़ी स्मेल ला हो सबजी दे विच पिल्कुल वी नहीं आँदी हुन असी एदे विच अद्रक तेल असंदा जड़ा पेस्ट है वो बादयांगे गैस नो बिल्कुल सिम रखांगे इस टाइम ते क्योंकि तेल पहुत जादा गरम है तेल लगा तार चलौन दे हुए असी रंग बदलन तक अद्रक तेल असंदे पेस्ट नो पुन लवांगे पांच तों साथ मिन तक असी अद्रक तेल असंदे पेस्ट नो पुन लवांगे यह हलका हो जाएगा असे नो बिल्कुल ब्राउन नी करना जस्ट कलर चेंज करना है प्याज भी जड़ा त्यार हो दा प अधरक लसन भी अध्दा पुन जुक्या है ते हुनसी प्याज दा पेस्ट एदे अंदर पाद आगे ते बाकी दा इहे सारा मसाला कठा एक सार जेडा है नाल नाल पुन्या जाएगा प्याज भी अच्छे है उन्ना नो वी अपा चंगी तरह पुन्या या ता इसक करके हले नंू अपा 10-12 मिनट इस मसाले नू होर चंगी तरह सी पुन्या जेडा है वो पुन के रेडी हुंदा है उन्हीं दिरता कसी होर मसाले जेड़े ने देविच पॉने ने वेक्टेंदे हां इदेले ही सानु चाइदा है पुन्या हुया जीरा दो चम्मच, सौफदा पाउडर दो चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच, तनिया दो चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी भी रंगत अनुसार, कलॉंजी तिल लाल मिर्च भी स्वाद अनुसार तुसी सारे मसाले एक वर दुबारा भी देख सकते हो थाली देविच ते जेडे मसाले ने ये वैसे मैं अपने अनुसार पाएने तो जादा तिक्खा चाहिदा है जादा मसाला चाहिदा है तो तुसी अपने अनुसार भी पा सकते हो अद्रक लसन ते प्याज दा जड़ा पेस्ट है ये भी चंगी तरह पुन के त्यार हो चुक्या है क्योंकि हुने बिल्कुल भी कडाई दिनाल चिपक नहीं रहा एदा मतलब ये त्यार है हुनसी सारे मसाले जड़े ने ओ एदे विच मिक्स कार देंगे चंगी तरह हला देंगे कि जड़े मसाले ने ओ साधे प्याज अद्रक लसन दे पेस्ट विच चंगी तरह राच मिच जान दो तिन मिंट असे नू होर पुन लवांगे तुसी चाहो तो थोड़ा जा पानी दा चिट्टा दे सकते हूं जे तो लगड़े कि हेठा लग जानगे मसाले नहीं तहां कोई एड़ी जरूरत नहीं है क्योंकि अपना जड़ा तड़का है वो लगपक पुन्या होया त्यासी नू बस दो कमेंट टकन लगाके ते इनू होर स्टीम करना है जिदे ना ले सारे मसा जाले असी खुद आप पीस के त्यार कर दे हां या आप अपने हथा नाल पिस्वाने हां ता इनना दे जड़े गुना दी वृद्धी है और दुगनी तो चौगनी हो जान दी है ता बस एही आयुरवेदी कुकिंग है कि खुले पांडे दे विच चंगे बरत्रां दे असी एनू दोकमेंट टाक दे आंगे ते बस एह जड़ा साड़ा मसाला है बिल्कुल त्यार है ते एदे विच हुन असी पा दे आंगे शल्गम जड़े असी कटके रखे हो एसी गे एनना दे विच बिल्कुल भी वैसे पानी नहीं है तुसी चाहो ता एनू चंगी तरा प इन जाब दी एक पुरानी डेश है हर परिवार हर कर एनू अलग तरीके नल बनाओदा हुएगा जित उसी कुछ वक्रा तरीका वर्त दे हूं ता जरूर कमेंट सेक्शन दे विच दसना पर साड़े का विचे इससे तरह त्यार कीता जानदा है ते जड़ा शल्गम है मतलब और सेटली बहुत जादा चंगा हुं दा है सर्दियान ले सोगात यज रिविक जिननी वी सोजश हुनदी है अकसर कई अधा जड़ा शरीर रहो सर्दियान दे जड़ जोड ने और रहना णी ओन्पने शेर डेख जैना जानदी है ते शरीर देविक विक कई अधा फील हुन तये इस करके मौसमी सबजियां गाना कास्ट इफेक्टिव ने जे अपानो грब तो सस्तियां पैंदियां तो अन्प स्ञाइल भे लूड़ी ने कोई भी फाइदा नहीं है तो बारा मिंट असी नूँ कोप कार लिया है उन्हें इस तरह नहीं है यह बिल्कुल असी सबजी ती तरह गलोना नहीं हुंदा यह छलका कच्छा पंजड़ा और रहना चाहिदा है ताहीं यह जड़ा स्वाध है और अंदा है ती हुन असी एदे विच थोड़ी जी शक्कर पादे आंगे क्योंकि शक्कर पाणी बहुत जरूरी है उदेना लेदा टेस्ट हो और वी जादा हो जानदा है पर यह ऑप्शनल है तुसी नहीं पाणा चौन दे ता ना पाओ शक्कर दो वड़्डे चंबच असी एदे विच पादिती है जदो पूटी जी डली वी पासक देऊं शक्कर दी जगा ते बस हुन असी नूँ फेर थोड़ी दिर टाक दियांगे पांसात मिंट असी नूँ होर पकाल मांगे बस फेर यह त्यार है बिल्कुल पांसात मिंट टक के पकान तो बाद हुन ए अचार जड़ा है वो बिल्कुल रेडी हो गया है खान ले ये त्यार है ये जिनना खांच स्वाद लगदा है उनना ही सेत लईवी गुनकारी है शल्गमा दा साग भी बनाया जान दा है वो भी बहुत ही जादा स्वाद बंदा ह शल्गम दा सबतो वध्या गुळैकी जिमें अपका काई दिने की मूली खा ओ मूली पेट लाई बहुत चंगा है त्यार नहें की जाड़नी हुनी प्रिट लोइक चंगा कर दी है तै शंगम ना था था थंदेने लितार दी करब वती ए future visAMशी है ग्रवाटी इस्त्रियां लई भी बहुत ही चंगी खुराक है मैं उमीद कर दी हैं कि ये रेसिपी तो नो जरूर पसंद आई होएगी तुसी वीडियो नो लाइक जरूर करना ते शेर करना ना पुलना मैं फिर मिलांगी एक होड नमी वीडियो देनाल तद तक लई सश्रिकाल